Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नए video में। दोस्तों आज के video में हम जानने वाले हैं कि अगर आप मान लीजिए आप laptop को shutdown करना चाहते हैं तो उसे दोस्तों आप कैसे करते होंगे। सिंपली आप क्या करते होंगे, यहाँ पे जो है आपको स्टार्ट वाला बटन पे क्लिक करके वहाँ से दोस्तों आप shutdown को चूज कर उसी की के दोस्तों मदद से आप जो है अपने laptop या फिर computer को shutdown करते होंगे। तो आज के video में दोस्तों हम आपको छः ऐसे shortcut key बताने वाले हैं जिसकी मदद से आप अपने laptop को जो है वो ईजिली shutdown कर सकते हैं। तो वो दोस्तों क्या तरीका होता है, चलिए हम जानते हैं इस video में। तो video को दोस्तों लास्ट तक जरूर देखिएगा। अभी तक दोस्तों आपने video को लाइक नहीं किया तो video को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी Subscribe कर दीजिएगा। तो चलिए अब हम चलते हैं laptop वाले स्क्रीन पे। तो यहाँ पे सिंपली दोस्तों पहला जो तरीका होता है आपके laptop के स्क्रीन पे, तो वहाँ पे क्या होता है कि आप जब भी laptop के स्क्रीन पे यहाँ पे देखते होंगे तो आप दोस्तों laptop को जब भी ऑन करते होंगे ऑफ करते होंगे तो शुरुआत में सभी लोग क्या करते हैं, तो यहाँ पे सिंपली आपको अपना जो है वो कर्सर लेके आते हैं नीचे यहाँ पे स्टार्ट वाले बटन पे। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको जो है वो एक पावर बटन मिलता है। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ से देख सकते हैं shutdown का ऑप्शन मिल जाता है। तो ये तो दोस्तों हो गया shutdown का ऑप्शन यहाँ पे, जो कि सभी लोगों को पता होता है। अब चलिए हम चलते हैं दूसरे वाले तरीके पे। तो दूसरा तरीका क्या होता है दोस्तों, दूसरा तरीका होता है कि आप अपने keyboard की मदद से भी कर सकते हैं। तो keyboard की मदद में क्या है, यहाँ पे आपको प्रेस करना होगा अल्ट प्लस एफ फोर। ये दबाने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं Windows 10 होगा आपका तो Windows 10 आएगा, Windows 11 होगा तो 11 आएगा। यानी जो भी आपका यहाँ पे laptop में सॉफ्टवेयर डाला होगा उसका यहाँ पे बायोडाटा ऊपर यहाँ पे देखने को मिलेगा। इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे सिंपली shutdown का ऑप्शन है। अगर आपको shutdown ही करना है तो ओके वाले बटन पे क्लिक करने, वरना आप इंटर पे भी क्लिक कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपको shutdown नहीं करना है तो क्या करना होगा, नीचे यहाँ पे देख सकते हैं एरो का निशान है, इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आप देख सकते हैं switch user, sign out, shutdown, restart सारा है, आप यहाँ पे कुछ भी कर पाएंगे। तो हमको यहाँ पे दोस्तों अभी कुछ नहीं करना है, तो यहाँ पे हम सिंपली कैंसिल कर देते हैं। उसके बाद दोस्तों तीसरा तरीका क्या होगा, तीसरा तरीका क्या है कि यहाँ पे आपको टाइप करना होगा विंडोज प्लस एक्स। जैसे ही आप टाइप करेंगे यहाँ पे देख सकते हैं कुछ ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे दोस्तों आपको कर्सर लेके जाना है नीचे और यहाँ पे shutdown और साइन आउट का ऑप्शन है, इस पे लेके जाएंगे कर्सर तो यहाँ पे साइन आउट और स्लीप, shutdown, रीस्टार्ट सारा ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पे दोस्तों आप चाहें तो shutdown का ऑप्शन है, इस पे भी क्लिक करके आप shutdown कर सकते हैं। तो ये तो दोस्तों हो गया तीसरा तरीका। अब चलिए हम आपको चौथे तरीके के बारे में बताते हैं। तो चौथा तरीका दोस्तों क्या होता है, चौथा तरीका हो गया कि यहाँ पे आपको टाइप करना होगा कंट्रोल अल्ट और यहाँ पे डिलीट का बटन, तीनों यहाँ पे प्रेस करेंगे तो देख सकते हैं कि ऑप्शन आता है lock, switch user, sign out और टास्क यहाँ पे मैनेजर। तो यहाँ पे सिंपली क्या करना है, नीचे देख सकते हैं पावर का बटन है, इस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहीं से आपको साइन आउट या shutdown का ऑप्शन मिल जाएगा। तो सिंपली यहाँ पे shutdown, restart, sleep mode आप तीनों यहाँ पे कर पाएंगे। तो यहाँ पे दोस्तों हमको अभी नहीं करना है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस सी एस वाले बटन पे प्रेस करके फिर से बैक आ जाते हैं।
तो चलिए दोस्तों अब हम चलते हैं पांचवें वाले तरीके पे। पांचवा तरीका क्या है, तो यहाँ पे आपको टाइप करना होगा पहले विंडोज प्लस आर। तो चलिए हम यहाँ पे टाइप करते हैं विंडोज प्लस आर। तो यहाँ पे रन हमारा ओपन हो चुका है। अब यहाँ पे क्या टाइप करना है, अब यहाँ पे आपको टाइप करना होगा सी एम डी यानी कमांड। कमांड टाइप करने के बाद सिंपली यहाँ पे ओके वाले बटन पे क्लिक करना होगा। तो चलिए यहाँ पे ओके या इंटर वाले बटन पे प्रेस करना है। तो यहाँ पे प्रेस करने के बाद देख सकते हैं कुछ ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलेगा। ये ऑप्शन दोस्तों यहाँ पे देखने के बाद सिंपली आपको टाइप करना होगा कुछ keyboard. तो कुछ keyboard यहाँ पे क्या टाइप करना होगा चलिए हम आपको बताते हैं। तो यहाँ पे आपको टाइप करना है Shutdown, Shutdown यहाँ पे फिर से आपको स्पेस वाला बटन दबाना है और यहाँ पे आपको स्लैश दबाना है। स्लैश के बाद यहाँ पे आपको टाइप करना होगा टाइमिंग, जितना भी आप टाइमिंग यहाँ पे लेना चाहते हैं कि आपको कितना सेकंड चाहिए, तो वो यहाँ पे जो है आपको दबाने के लिए क्या करना होगा, पहले आपको फिर से लिखना है एस, फिर आपको स्पेस देना है, फिर आपको स्लैश दबाना है और फिर से यहाँ पे दोस्तों आपको टाइमिंग डालना है साठ सेकंड, बीस सेकंड, तीस सेकंड, जितना भी देना चाहते हैं वो यहाँ पे डाल दें। तो यहाँ पे हम चलिए तीस सेकंड डालते हैं। उसके बाद दोस्तों आप इंटर वाले बटन पे क्लिक करेंगे तो आपका laptop जो है वो तीस सेकंड के बाद Shutdown हो जाएगा। तो ये तो दोस्तों हो गया पांचवा तरीका। चलिए हम अब छठे तरीके के बारे में बताते हैं आपको। तो छठा तरीका क्या है दोस्तों, छठा तरीका में यहाँ पे देख सकते हैं आपको कुछ ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। इस ऑप्शन में दोस्तों आपको क्या करना है, जब भी आप अपने laptop या फिर computer को स्लीप मोड करते होंगे, स्लीप मोड में दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं स्लीप मोड आने के बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाता है। अब यहाँ पे दोस्तों क्या करना होगा, यहीं पे नीचे आपको पावर बटन मिलता है, इस पे क्लिक करने के बाद सिंपली यहाँ पे देख सकते हैं Shutdown रिस्टार्ट वगैरह सारा ऑप्शन यहाँ पे भी आपको देखने को मिल जाता है। तो ये थे दोस्तों छः shortcut key जिसकी मदद से आप अपने laptop या फिर computer को Shutdown कर सकते हैं। तो आज के लिए दोस्तों बस इतना ही, चलिए मिलते हैं अगले video में।